नमस्कार मित्रों, मैं Divyadarshan Purohit गुरुदेव ऑब्जर्वेटरी वडोदरा इंडिया से बोल रहा हूँ। वर्तमान में युग परिवर्तनकारी समय से हम पसार हो रहे हैं। महामारी पेंडेमिक पूरे विश्व में फैला हुआ है और पूरे विश्व की सभी सभी लोगों को, पूरी जनसंख्या को अपने आगोश में लेता हुआ चला जा रहा है। हम जब एंबुलेंस की विसल सुनते हैं तो हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, एक दिल दिल में टीस उठती है, दर्द होता है और ऐसा होता है कि कब जाके समाप्त होगा। भोजन की, खाने की कोई कभी कभी गले से नहीं उतरती है। लोगों का दर्द हम लोगों से सहन नहीं होता है। हम देखते हैं कितने लोग मरते हैं, कितने बीमार हैं, कितने अस्पताल में, कितनों के घर टूट चुके हैं, कितने के घरों में खाने के समय का अनाज अन्न नहीं मिल रहा है महामारी के चलते, सब्जियों के भाव बढ़ बढ़ रहे हैं धीरे धीरे और पूरी पूरी इकोनॉमिक सिस्टम जैसे समाप्त हो गई या ख़त्म हो गई या फिर असंतुलित हो गई है। और ऋतु चक्र का असंतुलित संतुलन के कारण हमारी जो इम्यूनिटी पावर उसकी बिगड़ी, उसके कारण जो वायरस त्रिगुणित और द्विगुणित होते हुए चले जा रहे हैं, उसके चलते महामारी अब पेंडेमिक से एंडेमिक की ओर चलती हुई चली जा रही है। और अभी ये समय अभी और लंबा चलेगा तो न जाने आने वाले समय में और क्या दिखाएगी हमको पता नहीं है। मित्रों, ये महामारी समाप्त करने के लिए विज्ञानी अपना काम कर रहे हैं, चिकित्सक अपना काम कर रहे हैं, सरकारें अपना काम कर रही हैं, मीडिया अपना काम कर रहा है, सब लोग अपना अपना कार्य कर रहे हैं, डॉक्टर्स वगैरह अपने काम कर रहे हैं, मगर हम और आप छोटे लोग हैं, हम और आप ना विज्ञान है, ना चिकित्सक है, ना सरकार से जुड़े हैं, हम आप छोटे छोटे तबके लोग, हम गिलहरी हैं, हम छोटे छोटे गीध हैं जो राम की सेना में जुड़ना चाहते हैं। हम पर हमारे पास कुछ भी नहीं, ना ज्ञान है, ना सत्ता है, ना संपत्ति है, ना हमारे पास में कुछ भी नॉलेज ही नहीं है, तो हम करें तो क्या करें। ईश्वर ने मित्रों हमें दो चीज़ें दी है, एक हृदय दिया है और एक मस्तिष्क दिया है। हृदय में भावना होती है और भावना के साथ में विचार पनपते हैं जो मस्तिष्क में जाते हैं और मस्तिष्क से विचार प्रवाहित होते हैं। भावना और विचारों पर हमारा काबू है। हृदय की भावना और विचारों में बहुत शक्ति होती है। भावना से विचारों से जो कार्य किया जाता है वो पूरी ब्रह्मांड को बदलने की, पूरी कायनात को बदलने की क्षमता रखता है। ऐसा क्यों है? क्योंकि परब्रह्म को पहले विचार आया था, एक को हम बहुश्यामी, जिसको विज्ञान में क्वांटम फ्लक्चुएशन कहते हैं, और उसी के साथ में पूरे ब्रह्मांड का सृजन हुआ था, ऐसे तेरह पॉइंट आठ अरब वर्ष पूर्व। तो ये विचार पूरे ब्रह्मांड के मूल में है। विचार में अतुलित शक्ति, भावना में अतुलित शक्ति है, क्षमता है। अगर हम भावना करें कि ये ठोस कार्य संकल्प कर दे, हमें ये करना ही है, हम ऐसा होना ही चाहिए, हम ऐसे सोचते ही रहे ऐसा ही होगा, ऐसा ही होगा, तो ऐसा होता ही है। ये पूर्ण रूप से सत्य है। अगर कोई आदमी बीमार है और वो सोचता है कि मैं स्वस्थ हो रहा हूँ तो वो स्वस्थ होता हुआ चला जाएगा। मुझे जॉब नहीं मिल रही, मुझे जॉब मिल रही मिल रही, वो सोचता चला जाएगा, भावना करता जाएगा, प्रार्थना करता जाएगा, तो उसको जॉब मिल सकती है। मित्रों, भावना में और प्रार्थना में, विचारों में अतुलित क्षमता है। हम अगर सकारात्मक सोचेंगे तो सकारात्मक भविष्य होगा, नकारात्मक सोचेंगे तो नकारात्मक भविष्य होगा। तो हमारे पास में जो ये दो धन है, दो संपत्ति है, दो संपदा है, भावना और विचारों की, उसको हमारे अंदर हमें प्रवाहित करना है। और इतने रोजाना सोते, जागते, उठते, खाते, बैठते, जब भी आपको समय मिले आप बस यही सोचते रहे, हम और आप यही सोचिए, ना आप न मैं, हम सब मिलकर के सोचे, जहाँ भी हो जो भी हो, महामारी समाप्त हो रही है, महामारी का सर्वनाश हो रहा है, पूरा विश्व फिर से आनंदित हो रहा है, भारत हो, अमेरिका हो, चाइना, कहीं भी कोई भी देश हो, जापान हो, सब लोग अपने आप में फिर वापस प्रफुल्लित होते हुए चले जा रहे हैं, सब निरोगी होते हुए चले जा रहे हैं, वातावरण परिष्कृत शुद्ध होता हुआ चला जा रहा है, महामारी समाप्त होती चली जा रही है। हम और आप कुछ ना कर सके कोई बात नहीं, एक भावना और विचार करें, महामारी का सर्वनाश हो रहा है, महामारी समाप्ति की ओर जा रही है, पूर्ण रूप से प्रकृति विशुद्ध हो रही है और महामारी का सर्वनाश होकर के इंसान अपने आप में सर्वश्रेष्ठ क्षमतावान बनता हुआ चला जा रहा है। मित्रों, हमारे प्रत्यक्ष रूप से मानना है, हमारा पिछले 40 वर्षों का ये अनुभव रहा है, हमारे गुरुदेव श्री राम शर्मा आचार्य ने जो साधनाएं बताई थी उसमें हम जब जब इंजीनियरिंग थे तब से जुड़े थे, तब भी हमारा ये अनुभव रहा है, पास्ट एक्सपीरियंस हमारा ये बताता है और वेदों का जो अध्ययन है हमारा वो भी ये बताता है कि भावना और विचार अगर हम करते हैं तो ब्रह्मांड की ऊर्जा के स्रोत से हम जुड़ जाएंगे और न केवल हम जुड़ेंगे, हमारा परिवार भी संरक्षित होगा, ऐसी भावना विचारों से हमारे आसपास का समाज भी संरक्षित होगा। और अब हर एक सोसाइटी में, हर एक नगर में, हर एक मोहल्ले में, हर एक गांव में, हर एक राज्य में, हर एक देश में अगर लोग ऐसे ही सोचते जाएंगे पॉजिटिव, महामारी का सर्वनाश हो रहा है, पृथ्वी सुखी हो रही है, सभी लोग सुखी और स्वस्थ हो रहे हैं, तो मित्रों निश्चित रूप से ये आने वाले समय में महामारी को समाप्त कर देगा। नहीं तो पेंडेमिक से एंडेमिक में बदल जाने पर महामारी को बांधना बहुत कठिन हो जाता है मित्रों, बहुत मुश्किल हो जाता है, उसको फिर रोकथाम हो सकती है मगर उसको समाप्त नहीं कर सकते। अभी भी हमारे पास में समय है, हम सोचें, हम भावना करें, हम विचारें, महामारी का सर्वनाश हो रहा है, महामारी का सर्वनाश हो रहा है और सभी लोग सुखी स्वस्थ हो रहे हैं, सर्वे भवन्तु सुखिनः की कामना करें मित्रों। तो हमारा प्रत्यक्ष रूप से मानना है कि ये होगा तो आप करेंगे। हम एम्बुलेंस की जो सरसराहट है वो देखना नहीं चाहेंगे, हमारे आंखों से जो अश्रु आप लोगों के बह रहे हैं उसको हमें रोकना है, हमें लोगों के अश्रु को रोकना है। लोगों के घर में आज दो टाइम खाने का, कई सहस्त्रों घरों में खाने का अन्न नहीं मिल रहा है, उसको वापस खाना देना है, क्योंकि ये असंतुलन हो फैल चुका है, वो महामारी के समाप्त होने पर वापस संतुलन सध जाएगा और आने वाले समय प्रकृति चक्र भी ठीक हो जाएगा। तो मित्रों आओ सब हम मिलकर के कलेक्टिव कॉन्शियसनेस क्रिएट करें, एक ऐसी प्रक्रिया का निर्वहन करें कि जिससे श्रेष्ठ सर्वांग सुंदर समय आए, महामारी का सर्वनाश सोचे। आइए प्रार्थना करते हैं। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, everyone be happy and everyone be healthy. महामारी का सर्वनाश हो रहा है। मैं Divyadarshan Purohit, गुरुदेव ऑब्जेक्ट वडोदरा इंडिया से। नमस्ते।